Hello everyone, hello everyone, welcome to MYUPSC. देखिए, कल हम जो चर्चा कर रहे थे RPSC असिस्टेंट प्रोफेसर की, उसमें क्या है कि आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है कि कौन उसका फॉर्म अप्लाई कर सकता है, उसमें कंफ्यूजन है, तो मैं एक बार क्लियर बता देता हूँ आपको। ये जो सामने है ये एडवर्टाइजमेंट अभी रिसेंट जो भर्ती हुई है 2022 में हुई है, इसका पूरा प्रोसेस हो चुका है, एग्जाम इंटरव्यू वगैरह सब। तो इसका नोटिफिकेशन है ये, इसमें टोटल है जो 918 वैकेंसी निकली थी, इसका प्रोसेस पूरा हो चुका है। इसमें देख, देख लीजिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, उससे फिर आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए, ये इसमें लिख रखा है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये उक्त सभी पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या है। इसमें है good academic record with at least 55% marks और an equivalent grade in in a point scale wherever grading system. किसी कॉलेज में ग्रेडिंग सिस्टम होता है, कहीं कि, किसी यूनिवर्सिटी में परसेंटेज सिस्टम होता है, तो इसके इक्विवेलेंट हो 55% आपके मास्टर्स डिग्री में होने चाहिए रिलेवेंट सब्जेक्ट में किसी इंडियन यूनिवर्सिटी से या उसी तरीके की कोई एक्रेडिएट जो फॉरेन यूनिवर्सिटी है उसमें। तो एक चीज़ तो आप ये क्लियर रखिए कि 55% आपको मास्टर्स में जो पोस्ट ग्रेजुएशन आपका इसमें होने चाहिए, लेकिन इसमें भी छूट है। ये इसमें पर्टिकुलर जो रिजर्व कैटेगरी है S C, S T, O B C, E W S, इनको छूट है, वो भी हम डिस्कस कर लेंगे अभी। जो जनरल है उसके लिए 55% है, छूट किन के लिए है वो हम डिस्कस कर लेंगे। जिनका पोस्ट ग्रेजुएशन में ये नहीं है वो नहीं भर सकते हैं, और छूट एक नीचे अलग है। Beside fulfilling the above qualification the candidate must have cleared the national eligibility test conducted by the UGC, CSIR और similar test by UGC like SLET, SET, ये इस तरीके के हैं जो। देखिए, इसमें लिख रखा है कि आपके पास UGC NET must have cleared UGC NET, या तो आपका नेट क्लियर हो या फिर नेट के ही जैसे सेट वगैरह का एग्जाम लगता है वो क्लियर हो। लेकिन इसमें भी कुछ सब्जेक्ट्स जिनमें नेट का एग्जाम नहीं होता है या जिन्होंने पीएचडी है जिनके पास, वो बताऊंगा अभी, उनको ये नेट क्लियर नहीं है तो भी दे सकते हैं। तो एक तो ये कि नेट क्लियर होना चाहिए, लेकिन अगर आपके सब्जेक्ट में नेट का एग्जाम ही नहीं लगता है तो उसकी आपको ज़रूरत नहीं है। Candidate who are have been awarded a PhD degree in accordance with the University Grant Commission minimum standards and procedure for award of PhD degree regulation 2009। देखिए, जो जुलाई 2009 से पहले जो पीएचडी के जो पाठ्यक्रम के लिए जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवा रखा है उनको ये नेट वगैरह क्लियर करने की ज़रूरत नहीं है, उनकी सिर्फ पीएचडी डिग्री होनी चाहिए। जिन्होंने इस ये जो 2009 से पहले का जो पाठ्यक्रम था उसके अकॉर्डिंग जिन्होंने डिग्री ली है, और उसमें भी कुछ कंडीशन है। एक तो आपको नेट सेट वगैरह क्लियर नहीं करना, सिर्फ पीएचडी की डिग्री हो और नियमित पद्धति से आपने रेगुलर पीएचडी किया हो, कम से कम दो बाहरी पर्यवेक्षकों द्वारा आपका जो रिसर्च है उसका मूल्यांकन किया हो और मौखिक परीक्षा भी आयोजित की गई हो। और इसमें लिखा है अभ्यर्थी ने अपने पीएचडी शोध कार्य में में से दो शोध पत्र प्रकाशित किए हैं, जिनमें से कम से कम एक पत्र संबंधित जर्नल पत्रिका में प्रकाशित हुआ हो। ये कुछ कंडीशंस हैं, ये तो सभी की है, आपको पता रहता है जब पीएचडी करते हैं तो। इसलिए अगर आपने ये 2009 वाला जो पाठ्यक्रम है इसके अकॉर्डिंग पीएचडी की है तो आपको फिर नेट वगैरह की ज़रूरत नहीं है। तो और जिन सब्जेक्ट्स में नेक्स्ट देखिए ये है NET SLET shall also not be required for such masters programs in discipline for which is not conducted. देखिए जिन डिसिप्लिन में मैंने कहा जिन सब्जेक्ट्स में ये नेट वगैरह सेट वगैरह का एग्जाम नहीं होता है उनके लिए ये ज़रूरी भी नहीं है। तो आपके पास तो सिर्फ 55% और मास्टर डिग्री होनी चाहिए। जो अपीयर कर रहे हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये डिग्री मांगी जाएगी जब आपका इंटरव्यू होगा। जब तक जिस दिन आपके पास इंटरव्यू हो आपके पास ये डिग्री होनी चाहिए। तो अभी इसकी वैकेंसी आएगी विद इन ए मंथ, फिर एग्जाम होगा तीन दो तीन चार महीने में जब भी सरकार करवाएगी। और इसका प्रोसीजर वैसे गवर्नमेंट इसी साल कर देगी, क्योंकि अक्टूबर में इलेक्शन है तो उससे पहले हो जाएगा। तो आपके पास जब तक ये होना चाहिए। और भी किसी को कोई कंफ्यूजन है तो पूछ सकता है। बाकी देखिए जो मैं बता रहा था कि इसमें छूट किसको मिलेगी, परसेंटेज की छूट की बता रहा हूँ। एस सी एस टी और जो ओबीसी है, नॉन क्रीमीलेयर की बात हो रही है, या फिर अति पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमीलेयर और जो निःसशक्त जन वर्ग के अभ्यर्थी है जिनको पाँच परसेंट की छूट मिलेगी। It means उनके पास फिफ्टी फाइव परसेंट नहीं है, फिफ्टी फाइव परसेंट है तो भी वो अप्लाई कर सकते हैं। और फिर ये कुछ 1991 से पूर्व स्नातकोत्तर स्तर की डिग्री प्राप्त अभ्यर्थियों को पीएचडी उपाधि धारण करने पर जो उनका स्नातकोत्तर स्तर उसमें पाँच प्रतिशत की छूट देके पचपन से पचास प्रतिशत। तो ये जो S C S T O B C में नॉन क्रीमीलेयर इनको भी ये छूट है पाँच परसेंट की। और ये क्लियर लिख रखा है। आयु में किसको छूट है, एज में ये देखिए एस सी एस टी को फाइव पाँच साल की है। राजस्थान के जो S C S T O B C के जो मेल कैंडिडेट है उनको पाँच साल की है। राजस्थान की जो जनरल कैटेगरी की वीमेन्स हैं वो, और जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में वीमेन्स आती है, एक तो जनरल कैटेगरी की वीमेन्स और एक ई डब्ल्यू एस की, उनको पाँच साल की है। और जो राजस्थान में S C, S T, O B C या जो ये एम बी सी और एक मोर बैकवर्ड क्लासेज, इनको 10 साल की छूट है। और जो विडो या डिवोर्स वीमेन है उनके लिए कोई अपर एज लिमिट नहीं है। तो अभी इसमें सब क्लियर हो गया होगा आपका। फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप पूछ लीजिएगा और क्लियर कर लेंगे। उम्मीद है ये आपके अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thank you very much.